Hello friends, Beenam's Official में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं चूड़ा मटर की स्पेशल डिश। इसको बनाने के लिए एक चम्मच घी ऐड करके चूड़े को रोस्ट कर लेंगे। चूड़े को डीप फ्राई नहीं करेंगे, रोस्ट करके हम अच्छे से चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे चूड़े को गोल्डन होने तक। डीप फ्राई करने पे बहुत ज़्यादा Oil हो जाता है हमारे नाश्ता में, इसलिए हम इसको रोस्ट करके ही बहुत क्रंची रोस्ट हो जाता है और घी भी कम लगता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है इस तरह का चूड़ा। देखिए चूड़ा अच्छे से भुन रहा है, इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि एक बराबर चारों साइड से भुन जाए। देखिए गोल्डन कलर हो गया है चूड़े का, कितना अच्छा कलर बन के तैयार हुआ है। चूड़ा जब अच्छे से भुन जाएगा तो इसको निकाल लेंगे। इसको एक कटोरे में या प्लेट में निकाल लेते हैं। सारा चूड़ा निकाल लेंगे कढ़ाई से। फिर इसी कढ़ाई को क्लीन करके इसमें एक चम्मच Oil ऐड करेंगे। Oil थोड़ा सा धुआँ छोड़ने लगेगा तो इसमें दो लहसुन की, दो तीन लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्च ऐड करेंगे, दो तीन हरी मिर्च। जब ये गोल्डन कलर की भुन जाएँगी हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ, तो इसमें थोड़ा सा नमक पहले ऐड कर लेंगे। नमक पहले इसलिए ऐड कर लेंगे कि मटर का तीखापन, तेल हमारा वो कड़वापन ख़त्म हो जाएगा। नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। हमारे पास एक कप से डेढ़ कप मटर है, तो हम आधा चम्मच नमक ऐड किए हैं उसमें। मटर डाल देंगे। मटर को आपस में अच्छे से, नमक पहले पड़ जाता है तो मटर का कलर अपना हरा बना हुआ रहता है और भी ज़्यादा ग्रीन, डार्क ग्रीन कलर दिखने लगता है मटर का। बिना नमक के बनाने पे उसका कलर डिसकलर हो जाता है। अभी देखिए अच्छे से हरा कलर आ गया हमारे मटर का, देखने में बहुत सुंदर लगता है। मटर को चलाकर थोड़ा चेक कर लेंगे, फिर इसमें हरी धनिया ऐड कर लेंगे अगर मटर हमारा गल जाता है तो।
फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमारा मटर गल गया है, अच्छे से तैयार पक चुका है। अब इसमें का एक्स्ट्रा पानी सूख जाएगा तो चूड़ा भी ऐड कर लेंगे। चूड़ा को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत सिंपल मसाले पड़े इसमें, कोई भी मसाला नहीं ऐड किए। आपको ज़्यादा तीखा और चटपटा चाहिए तो चाट मसाला या फिर मिर्ची पाउडर और ऐड कर सकते हैं। और हम लोग को तो ऐसे ही सादा बहुत पसंद है। प्लेट में गर्मा गर्म निकाल लीजिए चूड़े को। इसको काफ़ी और चाय के साथ ही इंजॉय करने में मज़ा आता है, इसलिए हम इसके साथ आपको काफ़ी की रेसिपी भी शेयर कर रहे हैं। ये बिना मशीन के ही हम हाथ से अच्छे से फेंट के काफ़ी बनाएँगे, आपको लगेगा कि बिल्कुल मशीन से बना हुआ है। एक बार इस तरीके से आप ज़रूर काफ़ी ट्राई कीजिएगा। एक चम्मच काफ़ी ले लेंगे, दो चम्मच चीनी ले लेंगे, एक चम्मच पानी, तीनों को ऐड करके खूब इस पेस्ट जैसा बना लेंगे, खूब फेंटते हुए। कम से कम तीन चार मिनट इसको अच्छे से फेंटेंगे। जितना ज़्यादा फेंटते हैं उतना अच्छा इसका कलर और बैट और टेक्सचर इसका एकदम गाढ़ा स्मूथ हो जाता है। अभी देखिए, अभी ब्लैक कलर का दिख रहा है, पर फेंटते ही फेंटते इसका कलर बिल्कुल अलग कैरेमल कलर का हो जाएगा, एकदम लाइट होता चला जाएगा। ये देखिए, अभी थोड़ा डार्क है, अभी फेंटते फेंटते एकदम लाइट ब्राउन कलर आ जाएगा इसका। देखिए कितना अच्छा क्रीम की तरह बन के बैटर तैयार हो गया। दूध को हम पहले से ही खौला के एक कप में रख लिए हैं। कॉफ़ी बनाने के लिए वो बैटर में से एक चम्मच लेंगे कप में और इसमें खूब गर्म दूध, बिल्कुल उबलता हुआ दूध कप में ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्सचर को घोल लेंगे। इस तरह हम कॉफ़ी को फेंट के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और किसी के भी आने पे तुरंत गर्म दूध किया और बैटर मिक्स किया और दे दिया। झटपट कॉफ़ी बन के तैयार हो जाती है मात्र कुछ सेकंड में ही। देखिए गरम दूध हम ऐड कर रहे हैं खौलता हुआ, इसको मिला लेंगे। थोड़े से बैटर से ऊपर से हम इसका डेकोरेशन करेंगे। आप जिस तरह से चाहें स्माइली बना लें या फिर कोई भी शेप ऊपर से डेकोरेट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा देखने में लगता है और पीने में भी ये काफ़ी बहुत टेस्टी लगती है। देखिए कितना झाग बना हुआ है।
ऊपर से पूरी क्रीम जैसी कॉफ़ी दिख रही है, झाग वाली। इस तरह मशीन से बनती है कॉफ़ी, पर हम लोग हाथ से ही इतना अच्छा कॉफ़ी बना के तैयार किए हैं। आप भी इस तरह की कॉफ़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए, इसमें हमने हार्ट शेप बनाया है। आप जो भी शेप चाहें ऊपर से डेकोरेट कर सकते हैं। जो बैटर हमारा बचा हुआ है, उसी से बनाया गया है इसको। आप इसको कॉफ़ी और चूड़ा मटर को एंजॉय कीजिए, कोई भी आए उसे खिलाइए, खुद भी खाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। रेसिपी पसंद आई हो तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। आपका कमेंट का हमको इंतज़ार रहेगा। अगर हमारी डिश अच्छी लगी तो कमेंट कीजिए।